इस अफ्कार आप देख रहे हैं इंदुस्तानी मीडिया आए आज हमारे सामने अलिगर्बुस्ति लिए इनुवर्शिटी के एक्स इस्टूरेंट प्रिसिदेंट जॉक्टर मस्कूल अम्मद उस्मानी साहब हैं उस्मानी साहब आपका इंदुस्तानी मीडिया में बहुत- लिए अट है उस्मानी साहब आज आप मक्सूदा मध्वाली टिल्हा के मक्सूदा पंचायत में आने का बकसत क्या है और जैसा का मुझह्र मुझे मालूम है कि आप वेडाली मुहिम चला रहे हैं लोगों बेंग्रुकता फ़्ेला रहे हैं जाग्रुकता किस तरी स rou оп उता इसके बारे में आप जानका देखिए अभी मकसुदा में आना हुआ हमारा और यहां पर हम लोग अलाके जाने हैं अलग अलग जगा अलग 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 पर पर किस तरह से तालीम को लेकर लोगों के बीच में बेदारी आए एक सीरियसनेस और तालीम के इंपोर्टेंस को समझ टाइल हैं भपक्राइब को बीटी का आपा सोशायटी की तकदीर है हूं वो तालीम से बतले गी जब हम अच्छी तालीम लेंगे और आच्छी तालीम की तरफ बढ़ेंगे तो हमारे बाकी मसाहिल हैं चाहे वो सियासी मसाइल हो चाहे वो माक्षी मसाइल हो तमाम मसाइल जो है तालीमी मसाइल के अंडर आते हैं अगर तालीम अगर हम हासिल करते हैं और हमारा जो नौजवान तबका है जो हमारे बच्चे हैं अगर उनको अच्छी सिख्षा मिलती है तो हमारा यह मानना है कि कही कहीं वह काम्याबी कि तरह पढ़ेंगे और जो लोग विस दुनिया के अंदर गाइस मुल्क के अंदर काम्याब लोगों में गिने जाते हैं उन तमाम लोगोंने अछी एजुकेशन को हासिकर कि अच्छी तालियम् अच्या वह महात्मा गांधी हो जाए वो जवारला नेरु ह जाहे वो मुझे बताएं कि आप अलिगर्मुस्लिम उन्वर्सिटी में अधियक्ष रहे हैं और ये मितलान्चल के लिए शानकी बात है क्या आप जिस पिरिएड से में अधियक्ष रहे होंगे तब से लेकर आज तक कि क्या आप मितलान्चल के दरजनों बच्चों को सेग्लो या दोचार दस बच्चों को क्या आप अलिगर्मुस्लिम नुवर्सिटी में दाखला कराने में अलिशन कराने में आपने मदद करा है उसका या आपके पास को ऐसा रिकर्ड है कि आपके कहने पर इन्फुलेंस होकर आपकी बातों में आकर वो बच्चा तैयारी करके बातों, आपको जुड़े हूँए हैं और उसके जरीये हम लोगों ने जो है वे दारी की मुहीम अलग-अलग अलाकों में चलाई है, मिदलांचल में भी चलाई है और मिदलांचल के अलहमदुलिल्लेह आपने दरभंगा, मधुबनी, जिंजारपोर के गाउं के लोग जो वोग अलिगर मुस्लिम उनुवस्टिटी का बस नाम सुने थें, कभी इनके घर से कोई अलिगर आया नहीं था, तो जो बच्चे भी जिस गाउं के थें, हम लोगों ने टीम अप करके उस गाउं में छोटे-चोटे प्रोग्राम्स के, कारियर गाइडेंस के, कारियर शुच्ण बेसलिगर के तो सव्केव से वाऍट पतलनेु कवाठी गाउं मुस्टिशन पशाई 04 है उसके रहनी जिसलिगर के कोचिंग का कले एक वह पर होती है אנחנו में मैकसिमोम डिस्काउंट अगर तो उसको हम लोग अपने पास से पैसे देखे, रिक्वेस्ट करके, फ्री करके उनकी पोचिंग के इंदान, यह सब लगातार हम लोग करते रहे हैं, चुकि मालूम है कि हम लोग पिछड़े लाके से आते हैं, ऐसे लाके से आते हैं, जहां पर तालीमी बेदारी उस हद तक न गवार मैं लेक्षे उसको हम घड़े में तॉकि आपको हमने में जानता हूं मैं आपको in NRC में अड़ाओ आके लोगों को आपने बेदार किया हैं, लोगों घागूरू पिदा की लोगों को तालेमा काम क्या है अटे उसम बानूको नहीं अपर तक हम मेंने देखा हैं आप हमाला लीडर होगा देखे आप मैं आपको बता हूं कि अलिगर मुस्रीम उनिवर्सिटी तलबा यूनियन के जो लोग भी सद्र रहे हैं वो सियासी मैदान में अपने हाथ आजमाए है तो इसमें कोई दोराएं नहीं है कि मैं सियासी मैदान में नहीं आओंगा मैं इंकार नह स्टूडेंट न्यूनियर का जो एलेक्शन होता है वहां भी वोट देना पड़ता है सौ परसेंट पढ़े लिखे हुए लोग वोट करते है आप लोग की दौहों से आज तक कि अलिगर मुस्रीम उनिवर्सिटी की हिस्ट्री में सबसे ज्यादा वोट से जीतने वारा प्र स्टूब आज़ेगे सियासी मेदान में हात आज बाना चाहिए तो इंशालला उसके लिए भी तैयार है कहीं से उसके लिए मना नहीं है लेकिन कोई इस तरह से अभी जहन नहीं बना चुकि कई लोग ने उससे सवाल किया कि आप भूम रही है मैंने का मैं पहले भूम रहा कि अपने भी देखा है और तमाम लोगोंने देखा यह लिए कर बेदारी के लिए हर हर वक्त हम लोग जो है वो अपने नहीं बिल्कुल नहींगा कॉंग्रेस के समर्तिक होता है तो हम शकील साब का क्यंपेंग करने नहीं इनुगी सबूट है और इस बात को भी अधा कर दू कि दिल्ली के अंदर मैंने आतिशी मांण लेना को एप्यों सानसीफ का वो आम आदी पार्टी से थिंः ूसभी मैंने जिनको स्यासि भेदान में आना चाहिए, जिनको बने रहना चाहिए, जैस कौम के लिह कुछ क्ठाना चाहिए उनके साथ हमारा ठूला समध्र में, शक्राण शेकिल साब की साहएं, कोई परसलेशन नहीं था, उस वक्थ जो श्यासी वेदारी की जरूवत थी वह उनको support कर के, फ्रिया सियासी बदारी किया सकते हैं। समιज को से उसली काम, और हमनी उंग्या कि काम मैं आधा.. है पर इलेक्शन कंवान ऑप जुपर से लोग फार sitzen पर जीते हैं बहुत बोडसे जेते भाराइब है तक हार फारी कि पर उनी नचाहिएज्ट जरिये से समाध्यन से मेरा एक मैसेज है वो यह है कि आप उच्छी सिख्षा की तरफ आईए हाईयर एजूकेशन की तरफ तालीम की तरफ अपने कदम बढ़ाईए और अगर आपके कदम कहीं रख राए तो आप याद कीजिए कि आपका छोटा भाई कमाने बाद भाई माने मश्कूर उस्मानी आपके साथ खरा है हिंदुस्तान की किसी कोने में अगर आप पढ़ाई करना चाहते हैं आप आगे बढ़ना चाहते हैं सोसाइटी के लिए कुछ करना चाहते हैं तो आप डिरेटली हमसे कॉंटेक कर सकते हैं मेरे फेस्बूक पेज पर आप जाईए वह लोगों को सिखाया है कि किस तरह से एक दूसरे से कॉंटेक्ट बना के आप चीजों को आसानल कर सकते हैं तो हम यही कर सकते हैं कि आपको बहुतरीन तरह से हम लाइनप कर सकते हैं जो हमारे तरफ से मदद होगी वह मदद आपको मिलेगी लेकिन कुछ भी कीजिए एजूके किजिए और लेटिस्ट वीडियो के लिए बेल बजाना ना भोलें